नमस्कार दोस्तों, welcome back to the Bull Stocks. बात करेंगे आज कैम्स लिमिटेड के ऊपर। पिछले एक साल में कितनी बार न जाने मैंने इसको 2200 के आसपास, 2300 के आसपास कहा कि इसको भर भर के मैंने ले रखा है अपने पोर्टफोलियो में, मेरी यहाँ पे इन्वेस्टमेंट चल रही है, स्टॉक डबल बॉटम बना रहा है, ऊपर निकलेगा, आने वाले टाइम में अच्छी तेजी बनेगी। और इस स्टॉक में उस टाइम पे किसी को विश्वास नहीं हुआ। उस टाइम तो लोग अपनी ची ची पी पी मचा रहे थे, कैम्स बेकार कंपनी है, ये है वो है। अब आज जब कैम्स चल गया तो सब कोई पूछता है कैम्स ले लूँ क्या। और अब वापस इसका एक नया ड्रामा आया है यहाँ पर अभी रिसेंट में आ, कि कंपनी में जो प्रमोटर उन्होंने हिस्सेदारी बेच दी है, तो प्रमोटर की हिस्सेदारी बिकी है, उसको लेके क्या व्यू है, आज की डेट में फ्रेश इन्वेस्टमेंट के लिए क्या व्यू है, जो हमारे पास एग्जिस्टिंग होल्डिंग है उसका क्या व्यू है, मैं यहाँ पे कितना बुक कर चुका हूं या बुक करने वाला हूं वो क्या व्यू है, सारी चीजों को हम डिस्कस करने वाले हैं, सब चीज देखेंगे। लेकिन एक बार जरा पिछले वीडियो में क्या बात हुई थी उसको सुन लेते हैं, फिर आगे की चर्चा करेंगे। और जो भी हम बात कर रहे हैं वो सिर्फ और सिर्फ सीखने के मकसद से है, एजुकेशन के लिए है, सिखाने के मकसद से है। किसी टाइप से इसको बाय सेल होल्ड की रिकमेंडेशन ना माने, क्योंकि मैं क्या कर रहा हूं वो मैं आपके साथ शेयर करता हूं और किस परिस्थिति में मैं क्या करूंगा वो मैं आपके साथ शेयर करता हूं। मेरी तरफ से कोई रिकमेंडेशन नहीं होती है, इस बात का ध्यान रखिए। चलिए करते हैं अब इस वीडियो में सबसे पहले पुराने वीडियो की बात कि आखिर बात हुई क्या थी। अब कोई बोले फ्रेश इन्वेस्ट करने कर सकते हैं क्या, फ्रेश इन्वेस्ट वाले की बात करते हैं कि यहाँ पे यार फ्रेश इन्वेस्ट बनता है क्या? जी बिल्कुल बनता है। यहाँ पर अगर कोई फ्रेश भी लगाता है तो अभी 60 से 70% क्वांटिटी का फ्रेश इन्वेस्टमेंट ऐसे चार्ट पे हो सकता है। रिमेनिंग को 30-40% को रिजर्व रखना चाहिए, बिकॉज मार्केट का कोई भरोसा नहीं है, नीचे आए तो हमारे पास होना चाहिए। 60-70 टका यहाँ कोई फ्रेश इन्वेस्ट करके बैठता है तो भी कोई दिक्कत नहीं है, डिप मिले तो और, वरना राइड करना है। ये लेवल लगा है 2670 से 2680 की रेंज, इसके ऊपर गया तो क्या होगा, स्विंग ट्रेड एक्टिव होगा। यहां पे क्या होगा, स्विंग ट्रेड एक्टिवेट हो जाएगा, तो 2500 को बना देंगे इंपॉर्टेंट लेवल। फिर ऊपर में, ऊपर में स्टॉक के लिए इमीडिएटली मैं आपको बता दूं 2810 रुपए, ये पहला रेजिस्टेंस यहां पे रहने वाला जो हमें अपने रडार पे यहां पे दिख रहा होगा। अच्छा सेकंड कौन सा रहेगा, 2960 रुपए का सेकंड रेजिस्टेंस रहेगा। चलो ये भी हमें दिख गया। और फिर थर्ड क्या रहेगा, देखो थर्ड काफी ऊपर है, कैसे है वो मैं आपको दिखाता हूं। तो जैसा कि आपने सुना पिछले वीडियो में क्लियर बात हुई थी कि ये इन टारगेट्स पे जा सकता है। रिसेंट में स्टॉक ने अभी जो हाई लगाया है वो हाई लगाया है उनतीस सौ अट्ठासी रुपए का, टू नाइन डबल एट का हाई लगाया है कंपनी ने। अगर इसको मैं आपको डेली चार्ट पे दिखाना चाहूं तो आप खुद देखिए, आज ही वो हाई लगा है टू नाइन डबल एट का, ये हाई लगा है। प्रमोटर अपनी स्टेक बेच रहे हैं, ये तो न्यूज़ है, लेकिन फिर भी शेयर जो है देखिए पिछले चार दिनों में ऊपर है और न्यूज़ को आए चार दिन हो गए, तो उसका वाकई में कोई इंपैक्ट है भी या नहीं है वो सारी चीज़ डिस्कस करेंगे। लेकिन आपसे मेरी एक हाथ जोड़ के विनती है, रिक्वेस्ट है, इसे आप कैसे भी समझें, मैं यहाँ पे चैनल की इस साइड पे प्लेलिस्ट चला देता हूँ। ये हमारी प्लेलिस्ट है, यहाँ पे इन्वेस्टमेंट की प्लेलिस्ट होती है, उस पर क्लिक करके देखिए मेरे पिछले एक साल के कितने ही investment stock more than double triple चार गुना पांच गुना तक हो चुके हैं, कईयों में बोनस स्प्लिट आ चुके हैं। कोई भी इन्वेस्टमेंट स्टॉक हो मेरा बहुत जबरदस्त रिटर्न दे चुका है आप सब लोगों को। अगर आप नहीं देखते तो इस इन्वेस्टमेंट प्लेलिस्ट को देखिए, मैं अपने पर्सनल इन्वेस्टमेंट यहां डालता हूं। कुछ उनमें नहीं भी चले हैं अभी तक, जो कि अपनी कॉस्ट के पास खड़े हैं, तो भी मुझे उसमें कोई दिक्कत नहीं है। मैं हर चीज की अपडेट देता हूं, फर्स्ट सोर्स सॉल्यूशन हो, चाहे वो गोदरेज प्रॉपर्टीज हो, चाहे कोई भी स्टॉक हो, चाहे रिसेंट के बीएसई लिमिटेड वगैरह हो, सीडीएसएल हो, कितने ही स्टॉक क्यों ना हो, मैंने सबकी अपडेट दी। लेकिन वाकई में आप लोगों को एक बात बताऊं, कैम्स की भी इतनी अपडेट देने के बाद भी मुझे पता है दस परसेंट लोग भी पैसे नहीं कमा सकते। कारण उसका क्या है, सीखा हुआ है नहीं, लॉजिक उनको पता नहीं है, माइंडसेट क्लियर करते नहीं है, ट्रेड है या इन्वेस्ट है उनसे क्लियर नहीं होता, तो आपको मार्केट पैसा क्यों दे। आउट ऑफ टेन करोड़ पीपल आप अगर उस दस परसेंट में या उस एक परसेंट में आना चाहते हो जो वाकई में बड़ा पैसा कमाते हैं, तो आप में कुछ तो स्पेशल होना चाहिए। स्पेशल कुछ है नहीं, लेकिन मार्केट से उम्मीदें बहुत ज्यादा है, तो रिटर्न्स नहीं बनते। ये तो मैंने लाइव अपडेट्स दिए इन सब चीजों की, इनके अलावा स्टॉक ऑफ द वीक अलग चीज है। तो आप देखें, समझो चीजों को कि किस बेसिस पे मैंने इनको बाय किया था। पिछले वीडियोस को देख के भी आप बहुत सी चीजें सीख सकते हो, तो मैं रिक्वेस्ट है इसको जरूर देखिएगा। अब बात करते हैं कैम्स के ऊपर। देखिए कैम्स में जैसे हमने बात करी थी वो टारगेट्स लेगा, वो टारगेट्स इसने लिए हैं। यहां पर हमने देखा कि वो टारगेट्स भी आए, सारा काम भी हुआ। अब यहां पर आज की डेट में आप कैम्स को देखिए कि आज का चार्ट क्या बोलता है। सबसे पहले ये हमारे सामने वीकली चार्ट चल रहा है। इस वीकली चार्ट को आपने देखा, यहां पर आपको पता चला होगा कि जैसे हमने उनतीस सौ सत्तर के ऊपर निकलने की बात की, फिर स्टॉक में एक शानदार तेजी का मोमेंटम कंटिन्यू हुआ। मैं बात कर रहा हूं इस लेवल जिसे आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं, और यहां पर निकलने के बाद स्टॉक ने दो तीन महीने लगाए ही नहीं, सीधा सा टारगेट फटाक से डन करके आपको दे दिया। क्विक रिटर्न्स इसने दे दिए, स्विंग उसके उस टाइम एक्टिवेट हुआ। और इन्वेस्टर्स के लिए बात करी थी कि नीचे यहां से डिप आएगी, तो डिप के अंदर बची हुई क्वांटिटी वो लगा सकते हैं, तो साठ सत्तर टका यहां, बाकी तीस चालीस टका को यहां एक्यूमुलेट, तो उनका एवरेज चौबीस सौ के आसपास कुछ बैठता है। बहुत बढ़िया रिटर्न बने होंगे, चौबीस सौ से भी कम बैठेगा शायद, तो जबरदस्त रिटर्न उसने दिए हैं कंपनी ने। आज की डेट में क्या व्यूज है वो देखते हैं, पहले चार्ट को समझते हैं। चार्ट आज की डेट में क्या बोल रहा है पहले इसे समझना जरूरी है। So this is the weekly chart, हमने ये देखा। यहां पर हमें एक चीज पता चल गई कि स्टॉक ने इस लेवल को बहुत ज्यादा पहले क्या बना रखा था, रेजिस्टेंस बना रखा था। तो मैं यहां पे लिख देता हूं रेजिस्टेंस। ये हमारा पहले रेजिस्ट था, यहां पे रेजिस्टेंस मिल रहा था। तो आज की डेट में इंपॉर्टेंट सपोर्ट रुपीस छब्बीस सौ सत्तर ही हो जाना चाहिए। जितनी मेरी छोटी बहुत नॉलेज है उसके अंदर मैं आपको बता रहा हूं भाई साहब, ये होना चाहिए। बाकी देखिए लोगों के पास बहुत सारा ज्ञान है। यहां पर इस लेवल को हमें इंपॉर्टेंट लेवल बना के रखना होगा। ऊपर की साइड बात करें तो स्टॉक अब इन लेवल्स के पास जो वो नया रेजिस्टेंस बना रहा है, जो कि हो गए रुपीज टू नाइन एट जीरो। अब इसको मैं राउंड ऑफ करके लिखूंगा रुपीज थ्री थाउजेंड। इसको मैं थ्री थाउजेंड की रेंज मानूंगा क्योंकि वो साइकोलॉजिकल लेवल है। तो इस रेजिस्टेंस के पास स्टॉक जो वो खड़ा है। यहां पर देखने में पता चलता है कि एक बड़ी कंसोलिडेशन हुई थी, उस कंसोलिडेशन को काट के ऊपर गया है। सो द थिंग इज, अब अगर वापस इस कंसोलिडेशन रेंज में आता है स्टॉक, यानी इसके अंदर वापस स्टॉक एंट्री करता है, तो ये वापस क्या हो जाएगा, शॉर्ट टर्म बेरिश हो जाएगा। यहां पे मैं लिख देता हूं आपके सामने शॉर्ट टर्म बेरिश।
ग्रिप में आ जाएगा, तो ये बियर्स की ग्रिप में एंट्री कर जाएगा। तो अब इसे किस लेवल के नीचे नहीं आना चाहिए एज पर वीकली चार्ट। अभी डिसीजन नहीं बन रहा है, डिसीजन आगे बनेगा। अभी वीकली चार्ट पे पता चला कि भाई साहब आप इस लेवल के नीचे मत आना, अगर आप इसके नीचे आते हो तो आपकी ग्रिप जो है बेयर्स के हाथ में आ जाएगी और शॉर्ट टर्म के लिए आप एक बार बेयर्स के ग्रिप में चले जाओगे, तो इसके नीचे आप नहीं आ सकते। ये वीकली चार्ट बोल रहा है। आपकी तेजी और एक्सेलरेट कब होगी? इस लेवल के ऊपर आपकी तेजी एक्सेलरेट होगी। अब promoters की जो न्यूज है उसके ऊपर भी इस वीडियो में मैं बहुत सी चीजें बताऊंगा, लेकिन पहले इसको समझिए जरा। ये हमने इतना समझा। अब वीकली चार्ट ने हमने इतनी सारी बातें देख ली। अब आइए यहां पर जरा इसको समझने की कोशिश करते हैं ऑन अ मंथली चार्ट कि मंथली चार्ट अभी क्या बोलता है। ये हमने मंथली चार्ट कन्वर्ट किया और यहां पर आप देखेंगे इस डाटा को कर देंगे हम टाटा, और यहां पर ये देखिए आप इन लेवल्स पे भी आपको एक चीज क्लियर पता चलेगी कि स्टॉक ने जिस हिसाब से इस रेंज को बनाया था इसको काट के ऊपर गया है, तो शॉर्ट टर्म के लिए ये लेवल बड़ा इंपॉर्टेंट होगा। ऊपर में इन्हीं लेवल्स के पास देखिए स्टॉक ने पीछे भी काफी अच्छे रेजिस्टेंसेस ले रखे हैं और अभी भी रिसेंट में यही लेवल रेजिस्टेंस बन रहा है, जिसे राउंड ऑफ में आप मानेंगे रुपीज थ्री थाउजेंड का रेजिस्टेंस। पिछले महीने में तेजी काफी अच्छी रही है और इस महीने थोड़ा सा उसका एक्सेलरेट मिल रहा है, बट ये तेजी सस्टेन तभी होगी जब आप जितनी जल्दी तीन हजार के ऊपर निकल के सस्टेन कर लो तो आपकी तेजी सस्टेन होगी, वरना ये तेजी पे ब्रेक लग सकता है। ये मंथली चार्ट ऐसा बोल रहा है। मंथली चार्ट को भी हमें पूरा इंपॉर्टेंस देना होगा। अब देखिए यहां पर बात करते हैं सबसे पहले आपकी न्यूज की कि promoters ने बेच दिया, अब क्या होगा, अब तो कंपनी डूब गई, बर्बाद हो गई, हे भगवान, हाय भगवान, ये मच गया तबाही। ना जाने कितनी ऐसी कंपनियां हैं जो कि इंस्टीट्यूशनल ड्रिवन होती है, जिनमें प्रमोटर का कोई स्टेक नहीं होता। उसमें बहुत सी कंपनियों के नाम होंगे, आप लिस्ट चेक कर सकते हो, बहुत सी कंपनियां जिनमें प्रमोटर नहीं होते, वहां F I S D I S पैसे लगाते हैं। अब एक चीज आपको बड़ी सुनने को मिलती है, म्यूचुअल फंड वाले मूर्ख है क्या, उन्होंने इसमें पैसा लगाया है? कई बार सुनते हो ना, या एफ I S मूर्ख है क्या, उन्होंने इसमें पैसा लगाया है? तो मुझे एक बात बताओ, इधर है वो जीटीआई जो ग्रेट टेरन इन्वेस्टमेंट है, उसने यहां पे अपनी पूरी होल्डिंग बेची है, वो इस कंपनी का प्रमोटर है। इधर है ये लोग जिन्होंने खरीदी है, इनमें कौन है? इनमें है Societe Generale, Goldman Sachs, Morgan Stanley और Abu Dhabi investment authority, UTI का मिड कैप फंड है और बीएनपी पारिबास है, कोटक फंड है, इन सब ने खरीदी है। तो अब इन दोनों में से मूर्ख कौन है? ये जीटीआई मूर्ख है या ग्यारह जो बायर है इन्होंने बाय किया ये मूर्ख है? कौन मूर्ख है? ये दोनों हाथियों की लड़ाई है भाई साहब, इसको अलग अपॉर्चुनिटी मिली होगी, ये निकल रहे हैं यहां से। कोई जरूरी है क्या कि इसने बेचा है इसका मतलब शेयर नीचे आए, या इन्होंने खरीदा है इसका मतलब शेयर ऊपर जाए? हम रिटेलर भाई क्या करते हैं कि इसने बेचा है तो ये मूर्ख है क्या, इसने खरीदा है तो ये मूर्ख है क्या, इसने क्यों खरीदा है, इसने क्यों बेचा है, हम इन चीजों के पीछे भागते हैं। भाई साहब इन चीजों के पीछे भागने से बेटर है कि ये समझो कि चार्ट क्या बोलते हैं। जब ये बेच रहे हैं और ये खरीद रहे हैं तब चार्ट क्या बोल रहे हैं, उस पर इंपॉर्टेंट लेवल क्या है, क्योंकि अल्टीमेटली चार्ट ही जीतेगा और उस चार्ट को बनाने वाले यही लोग हैं, यही सब लोग हैं। आप और मेरे से चार्ट नहीं बनते हैं, ध्यान रखिएगा। अब एक चीज और समझिएगा, अगर इस कंपनी को कोई बेटर इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटी मिल रही है जीटीआई को, तो ये दूसरी जगह पैसे क्यों नहीं लगा सकती? या फिर इसको हो सकता है इसमें बहुत अच्छा रिटर्न मिल गया, इसके डिसिप्लिन ऐसे थे कि इसको दस गुना करना है वो हो गया, और इनके डिसिप्लिन ऐसे है कि इनको शायद साल का 20 परसेंट रिटर्न चाहिए और उनको लग रहा है कैम्स दे देगा, तो इनकी रिक्वायरमेंट अलग है, इसकी रिक्वायरमेंट अलग थी। हम कंपेयर करते हैं रिटेलर, हम बनते हैं मूर्ख, हम कंपेयर करके कि भाई तूने बेचा है तो तू मूर्ख है क्या, इसने जरूर कुछ देखा होगा, इसको जरूर कुछ अंदर का पता है, तो फिर इसने भी तो लिया है तो ये मूर्ख है क्या। अब बताओ कौन सा मूर्ख है? कोई मूर्ख नहीं है, दोनों की रिक्वायरमेंट अलग अलग है। और रिटेलर भाई अपना माइंडसेट और रिक्वायरमेंट क्लियर कर ले तो उसे किसी एडवाइजर की जरूरत ही नहीं है, लेकिन वही तो क्लियर नहीं करना, चार्ट पे सीखना नहीं है तो दिक्कत होगी होगी। चलिए बैक टू द चार्ट, ये हमने सारी चीज देखी। एक बार डेली चार्ट इसका और देख लेते हैं, let's have a look. Daily chart क्या बोलता है, और ये डेली चार्ट हमारे सामने आया। डेली चार्ट में मैंने यहाँ पे 200 दिन का मूविंग एवरेज भी लगाया है, इसके ऊपर भी अभी स्टॉक चल रहा है। तो लॉन्ग टर्म में बेरिश तो स्टॉक तब होता है जब वो 2360 के नीचे आता है। देखिए शॉर्ट टर्म बेरिशनेस का लेवल हमने यहाँ पे देख लिया, लॉन्ग टर्म बेरिश होगा जब वो इस इस लाइन के नीचे आएगा, 2360 के नीचे। अब कोई इतना पेशेंस रख सकता है क्या 2360 वाला, वो देखने वाली बात होगी। मैं क्या कर रहा हूं वो चलिए मैं आपको बताना चाहता हूं। So go back to the weekly and monthly chart, यहां पे चलते हैं और मैं क्या कर रहा हूं, मैं अपना डिस्क्लोजर दे देता हूं। पहले चलते हैं वापस यहां पे वीकली चार्ट पे। हमारी देखिए बाय जो थी उसमें मैंने आज ही रुपीज टू नाइन सिक्स सिक्स पे मैंने 40% क्वांटिटी जो है वो सेल करी है, वो सेल करी है और इसमें मुझे बहुत अच्छा प्रॉफिट मिला है। 40% क्वांटिटी मेरे पास जो थी वो मैंने सेल करी है और वो क्वांटिटी कहां से थी वो आप सब लोगों को पता है। हमने यहाँ पे कितना अच्छे से इसको लिया हुआ है, पिछले एक साल से मैं कितनी बार से यहाँ बोल रहा हूँ कि इस रेंज में एक्यूमुलेट बनता है, तो बहुत अच्छा रिटर्न मिलके मैंने वो क्वांटिटी बेची है। रिमेनिंग क्वांटिटी को मैं आपको बता देता हूँ, रिमेनिंग जो मेरी है उसके लिए मेरा ट्रेलिंग स्टॉप लॉस टीएस, मेरा टीएस जो है वो रहने वाला है रुपीज 2670। ध्यान रखिए 2670 मेरा रिमेनिंग क्वांटिटी के लिए ट्रेलिंग स्टॉप लॉस रहेगा, यानी कि 40% क्वांटिटी मैं ऑलरेडी आज इस प्राइस के आसपास बेच चुका हूं। रिमेनिंग क्वांटिटी के लिए मेरा स्टॉप लॉस जो रहेगा वो इस प्राइस के आसपास रहने वाला है। आपको मैंने अपना डिस्क्लोजर दिया है कि मैं क्या कर रहा हूं। अब बात करते हैं कि आज की डेट में और क्या-क्या किया जा सकता है, वो सारी चीज देखते हैं। तो देखिए हम बात कर लेते हैं जो ऑलरेडी इन्वेस्टेड हैं, जो ऑलरेडी इन्वेस्टेड हैं। देखिए हर एक चीज डिपेंड करती है आपकी रिक्वायरमेंट पे। ऑलरेडी इन्वेस्टेड हो, पहले हो सकते हो आप ऊपर से, तो क्या करें भाई साहब, कोई इलाज नहीं है, शांति से बैठे रहो, आएगा भाव कभी ना कभी तो आएगा, आप शांति से उम्मीद में बैठे रहो। बस ये सीख ले लो कि भागते हुए और दौड़ते हुए स्टॉक में एंट्री कभी मत लेना, क्योंकि वो नीचे आएगा तभी इन्वेस्टमेंट का टाइम होता है, वरना नहीं होता। और अगर ऐसे टाइम पे एंट्री लो विद क्लियर स्टॉप लॉस लेना, वरना पछतावा होगा ही होगा, कोई इलाज नहीं होगा। आगे अब दूसरी बात करते हैं कि अगर आप यहां से ऑलरेडी इन्वेस्टेड हो तो क्या कर सकते हैं। देखिए जैसे मैंने तो 40% प्रॉफिट लिया है अपना, उनतीस सौ साठ के आसपास हमारा टारगेट था, मैंने छियासठ के आसपास बेचा है और यहां पर 40% मैंने प्रॉफिट लिया है। ऑलरेडी इन्वेस्टेड हो तो आपके ऊपर है, प्रॉफिट लेना चाहते हो तो यहाँ कुछ क्वांटिटी, अगर मैं हूं जैसे मैंने तो यहाँ पे प्रॉफिट लिया है, थोड़ी बहुत क्वांटिटी बेची है, रिमेनिंग को मैं इस स्टॉप लॉस के साथ जो वो राइड कर रहा हूं। अब कोई बोले नहीं मेरे को लॉन्ग टर्म ही रखना है, इसको बहुत अच्छे से राइड करना है, तो फिर आपके लिए ये होगा। मेरे लिए ये होना इंपॉर्टेंट है बिकॉज मेरे को कैपिटल और भी जगह शिफ्ट करनी होती है, कैपिटल मेरे पास बहुत अनलिमिटेड नहीं है, लिमिटेड कैपिटल होती है, तो इसके नीचे आने पे मैं अपनी पोजीशन को कट क्लोज समाप्त कर सकता हूं। ये बात अलग है मैं री एंट्री वापस कर सकता हूं थोड़े दिन बाद जब कुछ पॉजिटिव दिखे, लेकिन एक बार मैं निकलूंगा अगर वो इसके नीचे आता है तो, तब तक रिलैक्स मोड ऑन है हमारा। तो ऑलरेडी इन्वेस्टर उनके लिए साफ साफ सिंपल सी बात है, कुछ क्वांटिटी यहाँ बुक करना चाहें तो करें।
अब कोई कहता है नहीं मेरे को बुक करना ही नहीं, मेरे को राइड करना है चुपचाप, तो वो अपने ट्रेलिंग स्टॉप लॉस बना के राइड करे। जैसे आज की डेट में उसका छब्बीस सौ सत्तर है, थोड़े दिन बाद मानो उन, अ, तीन हजार के ऊपर चला गया शेयर, तो अपना ट्रेलिंग स्टॉप लॉस उन्होंने अट्ठाईस सौ के आसपास कर दिया, बत्तीस सौ आया तो तीन कर दिया, चौंतीस सौ आया तो बत्तीस कर दिया, छत्तीस सौ गया तो चौंतीस कर दिया। ऐसे ट्रेलिंग कर करके जो राइड करना चाहे वो राइड कर सकते हैं। रिक्वायरमेंट आपको क्लियर करनी है, आप कौन सा मेथड चूज करना चाहते हो, कौन सा सेटअप चूज करना चाहते हो। तो जो ऑलरेडी इन्वेस्टेड है उनके पास दो ऑप्शन हैं, या तो यहाँ पे आधा थोड़ा बहुत बुक, बाकी कोई इसके साथ, या फिर ट्रेलिंग स्टॉप लॉस लगा के चुपचाप राइड। कोई कहता नहीं मैं एकदम लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हूँ, दस साल बेचना ही नहीं चाहता, तो उसको मेरा नमस्ते, उसको कोई कुछ नहीं कह सकता। वो बहुत अलग लेवल के लोग होते हैं और देखिए वो गलत भी नहीं होते, दस साल में बहुत अच्छे रिटर्न्स बनेंगे भी, ये भी बात पक्की है। दूसरी चीज़ यहाँ पे बात करते हैं, कोई बोलता है फ्रेश इन्वेस्टमेंट कर दूं क्या, फ्रेश इन्वेस्टमेंट बनेगा क्या? तो देखिए जिस कंपनी को लेकर मैं पिछले एक साल से चिल्ला रहा हूं कि this is the range, this is the range to accumulate, उस टाइम पे अगर आपने नहीं देखा तो I am sorry for you, मैं कुछ नहीं कर सकता, बस इतना बता सकता हूं इस प्राइस पे मैं फ्रेश इन्वेस्टमेंट के लिए ये नहीं बोल सकता कि आप विदाउट स्टॉप लॉस जाओ, इन्वेस्ट विद स्टॉप लॉस ही होगा, यानी वो इन्वेस्ट कम होगा, वो स्विंग या फिर आप शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट ही कह सकते हो, आप उसको शॉर्ट इन्वेस्टमेंट ही होगा, विद एसएल जाना चाहिए मेरे हिसाब से, विद एसएल जाना चाहिए जाए तो, वरना इससे बेटर अपॉर्चुनिटी और ऑप्शंस आपको आने वाले टाइम में मिल जाएंगे। दूसरे स्टॉक भी बहुत है, उनको भी देख सकते हो। लेकिन अगर कोई यहां पे बोले स्टॉक में मूव आने के बाद बोले यहां लूं क्या, जबकि मैं यहां पे लेके बैठा हूं, तो मैं तो बिल्कुल भी ये नहीं कह सकता कि भाई जिस स्टॉक में मैं तीस परसेंट के आसपास प्रॉफिट में बैठा हूं उसको आप ऊपर लो, कभी नहीं कहूंगा मैं आपको ये चीज, और मैं कह, कहना भी नहीं चाहता ये चीज। अगर जाते भी हो फिर भी किसी को जबरदस्ती जाना है तो with stop loss two six seven zero short term का और लॉन्ग टर्म का two three six three. Now it is up to you कि आप क्या फॉलो करना चाहते हैं। मैं क्या कर रहा हूं वो मैंने आपको बता दिया है, आई होप आप समझेंगे। बात करते हैं कोई स्विंग ट्रेड है क्या आज की डेट में, कोई स्विंग ट्रेड दिखती है क्या? स्विंग ट्रेड की बात करते हैं, स्विंग ट्रेड है क्या? क्योंकि प्रमोटर ने बेच दिया, बहुत नेगेटिव न्यूज है, ये है वो है, तो swing trade already target done हो चुके हैं जैसा कि मैंने आपको बताया। तो क्या कोई फ्रेश बन रही है? ऑलरेडी डन हो गए टारगेट जो हमने आपको दिए थे वो टारगेट डन हो चुके हैं, ऑलरेडी काम हो चुका है, तो अब फ्रेश स्विंग ट्रेड बन सकता है। फिलहाल वेट, अभी क्या है, अभी लिख देता हूं मैं, अभी वेट, अभी फिलहाल कोई भी स्विंग ट्रेड अपॉर्चुनिटी नहीं दिख रही है, ध्यान रखिए अभी फिलहाल कोई स्विंग ट्रेड नहीं है। हाँ, अगर ये तीन हजार के ऊपर निकलता है तो जरूर एक बन सकती है जिसके अंदर स्टॉक जो है वो इकतीस सौ चालीस, बत्तीस सौ तीस, ये जो दो छोटे से काम है वो कर सकता है। बट ये होगा कितना, लगभग आठ नौ परसेंट के आसपास। तो उस स्विंग के लिए मुझे नहीं लगता आपको बड़ा रिस्क या अननेसेसरी रिस्क लेना चाहिए, बिकॉज इससे बेटर ऑप्शंस अवेलेबल हो जाएंगे तब तक। मेरे लिए बेटर ऑप्शन यहाँ पे था, आप मेरा व्यू देखो, मेरे लिए बेटर ऑप्शन यहाँ पे था, मैं इसको बेटर ऑप्शन यहाँ नहीं मान रहा। जब यहाँ आ जाएगा तो मैं उसको और बेटर ऑप्शन नहीं मानूंगा, जबकि कंपनी खराब हुई क्या, नहीं हुई, रिजल्ट सुधर रहे हैं क्या, वो रिजल्ट आपके पास बाद में आते रहते हैं। यहाँ पे थे तब तो कोई नहीं बोल रहा था उठाओ, यहाँ तो सभी बोलेंगे ना उठाओ। उन चीज़ को समझो। अब मुझे मेरी रिक्वायरमेंट क्लियर है कि मुझे इसमें क्या करना है। स्विंग ट्रेड अभी फिलहाल नहीं है, ऑलरेडी टारगेट डन हो चुके हैं, तो स्विंग वाले बचे उनको दूसरी अपॉर्चुनिटी मिल जाएगी। फिर भी मैं फिर कह रहा हूं ध्यान रखिए, शॉर्ट टर्म में इस लेवल के नीचे बेरिश है। अब अगर आपको इस लेवल के आसपास मिलता है तो यू कैन प्लान अकॉर्डिंगली। यहां पे और एक चीज बात करते हैं, लोग स्टॉप लॉस को फॉलो क्यों नहीं करते, चाहे वो ट्रेडिंग हो चाहे इन्वेस्टमेंट हो, क्यों नहीं करते? जब स्टॉक को गिरावट में हम लेते हैं, मानो यहाँ पे ले रहे हैं, तब हम पूरी क्वांटिटी एक बार में नहीं लेते, हमेशा कैसे लेते हैं, 50, 60 या 70% लेते हैं। बाकी को हम क्या करते हैं, एक्यूमुलेट करते हैं, एक्यूमुलेट करते हैं। क्यों करते हैं एक्यूमुलेट? क्योंकि उस टाइम पे क्लियर नहीं है कि बॉटम कहाँ है, ताकि नीचे आए तो हम उसको और भर पाए और बाउंस मिलेगा तो उससे निकलेंगे, अच्छे प्रॉफिट लेके निकलेंगे। लेकिन जब हमें क्लियर हो गया कि बॉटम बन चुका है, क्लियर हो गया कि स्टॉक बुलिश हो चुका है, क्लियर हो गया कि स्टॉक अप ट्रेंड में है, फिर हमें स्टॉप लॉस को ट्रेल करके आगे बढ़ना होता है। अब ये चीजें हर एक बंदे को समझनी होगी, तभी वो पैसे कमाता है। बाकी हर बंदे का अलग सेटअप होता है, वो चाहे तो उसके हिसाब से काम करे, but at least choose a setup. आपका सेटअप क्या है, किस सेटअप पे आप काम कर रहे हो। जैसे मेरा इसमें सेटअप है ट्रेल करने का, मैं चुपचाप इसको ट्रेल करते जा रहा हूं। अब मेरा ये हो गया, थोड़े दिन बाद में शायद ये हो जाएगा, उसके बाद में शायद ये हो जाएगा, जब प्राइस यहाँ आ जाएगा, यहाँ आ गया तो ये हो जाएगा, यहाँ आया तो ये हो जाएगा। तो मेरा अभी ट्रेलिंग चल रहा है इसके अंदर। आई होप आपको समझ आया होगा कि मैं कहना क्या चाह रहा हूँ। चूज अ सेटअप। और इन्वेस्टमेंट में हम तब तक स्टॉप लॉस फॉलो नहीं करते जब तक वो गिर रहा हो और बॉटम क्लियर नहीं है। जिस दिन बॉटम क्लियर हो जाता है तब हम स्टॉप लॉस क्लियर करते हैं। और हम लेते भी कब हैं, जब स्टॉक अपने हाई से करीब 40, 50, 60, 70 टका टूटता है तब हम एंट्री करते हैं, उससे पहले तो हम करते भी नहीं है। मेरे डिसिप्लिन आपको पता भी है, अगर आप फॉलो करते हैं तो, नहीं करते तो वो इन्वेस्टमेंट वाली प्लेलिस्ट एक बार वापस देखिएगा। तो ये थी कैम्स के ऊपर अपडेट। ना तो म्यूचुअल फंड वाले मूर्ख है, ना एफ आई आई मूर्ख है। मूर्ख बन जाएगा रिटेलर अगर इन दोनों को फॉलो करता रहा तो। अपनी रिक्वायरमेंट क्लियर करो, इनको रेफरेंस के लिए अपने काम में लो, इनके ऊपर डिपेंडेंसी मत बनाओ। ऐसी एनालिसिस अगर सीखना चाहते हैं वेब एनालिसिस में आइए, डिस्क्रिप्शन में डिटेल्स है और किसी भी जानकारी के लिए इस नंबर पे आप कॉल कर सकते हैं, सुबह 10 से शाम को 7, या फिर व्हाट्सअप भी आप कर सकते हैं। वेब एनालिसिस एक one to one training programme है जहां आप मेरे साथ वन टू वन सीखेंगे और उसके बाद 2 महीने सीखने के बाद आप ट्रेनिंग ग्रुप में लाइफ टाइम के लिए एंट्री पाते हैं, जहां हमारी इंपॉर्टेंट अपडेट और सपोर्ट जो है वो आपको मिलता रहता है। Whatsapp Group में जहां पे हम इंपॉर्टेंट कुछ अपडेट डालते रहते हैं, हमारे लोगों के साथ डिस्कशन होते हैं, तो उनके लिए एक अलग ग्रुप है जिसका यहाँ पर लिंक दिया है, ज़ेरोधा एंजल ऑफ स्टॉक्स, उसमें अकाउंट खुलाने पे आपको एंट्री मिल जाती है। तो अगर उस ग्रुप से जुड़ना चाहें तो ज़ेरोधा एंजल ऑफ स्टॉक्स में अकाउंट खुला के भी आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं। अगले वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए आपका धन्यवाद। किसी भी तरह की जानकारी के लिए इस नंबर पर व्हाट्सएप या कॉल करना ना भूलें। जय हिंद, जय भारत।